हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड जय हिंद। मैं राजेश जाट आप सभी का एक बार फिर से welcome करता हूं। कैसे हैं दोस्तों? बहुत अच्छे से होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि टीए ने ऑल इंडिया बेसिस पे जो वैकेंसीज़ है वो अनाउंसमेंट ऑफिशियली कर चुकी है, ठीक है। अब बारी है आप सभी को तैयार हो जाने की दोस्तों, और साथ ही साथ इस सेशन में मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन। जी हाँ दोस्तों, टीए जो है ना इस बार बहुत सारे बदलाव के साथ आपका रिक्रूटमेंट करवाने जा रही है। क्या बदलाव हैं, आपको क्या चीज़ें हैं जो नहीं दिखेगी, इस सेशन को पूरा दिखेगा दोस्तों। बिल्कुल आप किसी भी जोन से हो, इंडिया के फर्स्ट या फिर second zone, third zone, fourth zone, सभी के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया टीए जो वैकेंसीज़ हैं उनके सारे जोन की वैकेंसीज़ आपको मैं जो ऑफिशियली चार्ट्स थे उनके माध्यम से आपको बता चुका हूं कि टीए ने हर एक जोन की जो रिक्रूटमेंट है यूनिट वाइज वो अनाउंसमेंट हो चुकी है, ठीक है। तो ऑलरेडी मैं आपको वैकेंसीज़ के बारे में हर एक चार्ट के बारे में पहले लाइव सेशन के माध्यम से आपको अपडेट दे चुका हूं दोस्तों। अब यहां पर बहुत सारे बच्चे हैं जो पूछ रहे हैं कि सर कुछ टाइम में बदलाव हुआ है क्या, क्योंकि ऑब्वियसली बात है मैंने भी आपको लाइव सेशन में बताया है ऑफिशियली चार्ट के माध्यम से, जो कि जोन फर्स्ट जोन फोर्थ के जो वायरल चार्ट हैं, बड़े-बड़े चार्ट, ठीक है, उसमें टीए का जो टाइमिंग शेड्यूल है उसके बारे में जिक्र किया गया है और बिल्कुल वो हंड्रेड परसेंट सही बताया गया है। वो मैंने आपको खुद को लाइव सेशन में दोस्तों क्लियर किया है। बट फिर भी बहुत सारे बच्चे टाइमिंग को लेकर ज़्यादा कंफ्यूज हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए टीए ना पाँच साल बाद वैकेंसी करवा रही है, ठीक है। तो बहुत सारा अपडेट भी आपको मिलेगा, क्योंकि इस बार टीए के जितने भी चार्ट्स आए ना वो इंडियन आर्मी ने ही ड्राफ्ट तैयार किया है और जो टाइम स्पेशली चार्ट्स में दिया हुआ है, ठीक है, आप यहाँ स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, टीए ने दौड़ का सोलह सौ मीटर का एक चार्ट ये शेड्यूल जारी किया है। इसमें बताया गया है कि देखिए टीए में जो रिक्रूटमेंट होते हैं ना उसमें मिनिमम अठारह साल एज होती है और मैक्सिमम बयालीस साल तक की एज के युवा साथी जो हैं वो भाग लेते हैं। तो अब रही बात, यहाँ पर दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है एज वाइज, ठीक है। जो यूथ अठारह से तीस साल तक आते हैं उनका एक अलग ग्रुप बना दिया है और तीस इकतीस साल से लेकर बयालीस साल तक के जो युवा हैं उनका एक अलग ग्रुप बना दिया गया है। तो ऑब्वियसली बात है कि जहाँ पर ये जो दो ग्रुप बनेंगे ना, जिस भी यूनिट में दो ग्रुप बनेंगे, मैं आपको आगे और भी जानकारी दूंगा, प्लीज़ मेरी बात को ध्यान से सुनना। जहां पर जिस भी यूनिट में अगर दो ग्रुप वाइज रनिंग होगी ना, तो ऑब्वियसली बात है जो अठारह से तीस साल वाले बंदे हैं ना उनको कम टाइम दिया जाएगा और as compare to first group जो सेकंड ग्रुप वाले बच्चे होंगे इकतीस साल से लेकर बयालीस साल तक, तो ऑब्वियसली बात है उनके एज के हिसाब से उनको थोड़ा टाइम में जो है ना रिलैक्सेशन दिया जाता है। और ये कोई पहली बार नहीं हुआ है भाई, मैं आपको बता देता हूँ कि लास्ट जो भर्तियाँ हुई थी दो हज़ार उन्नीस तक, दो हज़ार अठारह, सत्रह, इन सभी में जो जबलपुर और भुवनेश्वर में जो भर्तियां हुई हैं वहां पर भी 31 से बयालीस बयालीस साल तक के जो यूथ हैं उनका एक अलग ग्रुप बनता था और माइक में अनाउंसमेंट होता था कि जितने भी बंदे 30 प्लस वाले हैं, 31 से 42 साल के बीच में आते हैं एज में, वो एक अलग अपनी फ़ाइल बना के बैठ जाएं, ठीक है। उसके बाद उनको टाइम में छूट दिया जाता था। ये बिल्कुल 100% सही है कि इस बार दो ग्रुप बनेंगे और लास्ट टाइम भी ग्रुप्स बनते हुए आए दोस्तों, ठीक है। अब रही बात, क्या जो टाइम दिया गया है क्या वाकई में वो टाइम आपको भर्ती स्थल पर देखने को मिलेगा? जैसे फर्स्ट ग्रुप का जो टाइम दिया हुआ है, जो 18 से 30 साल तक के कैंडिडेट्स है, उनका टाइम दिया गया है कि जो बंदे 18 से 30 साल वाले हैं, अगर वो फर्स्ट ग्रुप में आते हैं, मतलब 5 मिनट से 30 सेकंड के बीच में आते हैं, तो उनको रनिंग में पूरे के पूरे मार्क्स दिए जाएंगे, 60 मार्क्स, ठीक है। और जो बच्चे पंद्रह तीस से पंद्रह पैंतालीस तक आएंगे, ठीक है, उनको कितने मार्क्स मिलेंगे आपको 40 नंबर। ये का यही क्राइटेरिया सेम अग्निवीर का बना हुआ है, आपको पता है। अगर हम बात कर ले सेकेंड ग्रुप की एज वाइज, जिनका है 31 से 42 साल तक, उनको टाइम दिया गया है मिनिमम जो टाइम है ना कि आपको 6 मिनट से लेकर अगर 15 सेकेंड तक आप कवर कर जाएंगे रनिंग में तो आपको 40 नंबर मिल जाएंगे, सॉरी 60 नंबर मिलेंगे। और जो बच्चे 6 मिनट 15 सेकेंड से 6 मिनट 30 सेकेंड तक आएंगे, ठीक है, उनको कितने मार्क्स मिलेंगे, 40 मार्क्स मिलेंगे। मतलब टोटल साढ़े छः मिनट तक का टाइम मेंशन है इस ऑफिशियली चार्ट में, और ये 100% ऑफिशियली चार्ट है दोस्तों, इसको आप फेक ना समझेगा। तो कहीं ना कहीं इस बार टाइमिंग का बहुत अच्छे से उन्होंने क्लियर किया है, क्योंकि इंडिया की जो वैकेंसीज़ हैं ऑल ओवर इंडिया बेसिस पे आई हैं, तो उन्होंने हर एक चीज़ ऑन पेपर आपको सामने रख दी है दोस्तों। अब आपको जाना है भर्ती स्थल पे, बिल्कुल अपना जो अनुभव है उसको आप गैदर करें, वहाँ जाएँ। अगर जो बच्चा पहली बार टीए की भर्ती देखने जा रहा है तो मैं आपको यही मैसेज दूंगा कि सबसे पहले अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लीजिए और पहले भर्ती स्थल पर जाएं, पहले भर्ती देखें, आपको बहुत अनुभव होगा। और अब सुनने में ऐसा आ रहा है कि टीए जो है ना अब लगातार वैकेंसियाँ लेकर आने वाली हैं, क्योंकि टीए ने अपडेट कर दिया है दोस्तों। अगर टीए बंद हो जाती ना तो इस बार भर्ती नहीं आती। इसलिए इस जो 5 साल का लंबा सेशन रहा है, इस बीच में बहुत सारे ऐसी चीज़ें भी हुई हैं, सरकमस्टांसेस भी बने हुए हैं, जैसे अग्निवीर आया, कोविड आया, तो इस दौरान हो सकता है भर्तियाँ डिले हुई हैं। बट अब ऐसा सुनने में आ रहा है कि जो भर्तियाँ है टीए की वो कंटिन्यू आने की संभावना बताई जा रही है, ठीक है। और वैकेंसी काफ़ी बल्क में है टीए में, तो जिन योद्धाओं का अब सपना है कि वो भारतीय सेना ज्वाइन करके देश को रिप्रेजेंट करे सोल्जर के तौर पर, तो दोस्तों टीए से अच्छा मौका आपको कभी नहीं मिलने वाला है, ठीक है। और इसमें एज क्राइटेरिया बहुत दिया ज़्यादा दिया हुआ है, हाइट में भी बहुत ज़्यादा छूट मिलती है और देखा जाए तो इस बार टाइम में भी छूट दे दिया गया है, तो भाई और क्या लोगे, ठीक है। और जो बच्चे बोलते हैं कि सर ये टाइम फेक है, टाइम नहीं दिया जाएगा, तो देखिए दोस्तों पिछली बार की अगर हम तुलना करें तो आर्मी में भी सेम क्राइटेरिया होता था ना, आपको पता है कि ऑफलाइन भर्ती होती थी तो उसमें सेम जो होता था तीन सौ चार सौ बंदे की फाइल बनती थी और किसी किसी जगह तो तीन तीन चार चार बंदे आर्मी में ही लेते थे। अगर उन्नीस की मैंने खुद उज्जैन में जो भर्ती हुई थी ना, वहाँ पर एक फाइल में चार चार पाँच पाँच बंदे ही लिए थे, इतनी टफ भर्ती हुई थी। तो आप सोच सकते हैं टीए में भी कभी कभी ऐसा हो जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं है भाई, ठीक है, क्योंकि क्राउड इतना रहता है कि कैसे भी करके उनको बच्चों को मेंटेन करना रहता है। बट इस बार क्या होगा ना कि उन्होंने हर एक चीज़ आपको बता दी गई है कि डेट दे दी गई है और एक स्टेट को दो डेट दी है। मतलब सोचो जैसे उड़ीसा का है तो 12 और 13 नवंबर तक उड़ीसा वाले जो बच्चे हैं वो इसमें भाग लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आपका एक डाउट आएगा दोस्तों, एक बहुत बड़ा डाउट है, अभी तक आपने शायद नोटिस नहीं किया होगा, बट मैं आपको नेक्स्ट सेशन में 100% क्लियर करूँगा, क्योंकि आप एक चीज़ पर गौर नहीं कर रहे हैं दोस्तों। मैं भी उस चीज़ के लिए बिल्कुल अपने तरह से लगा हुआ हूँ। जैसे मुझे वहाँ से फाइनली अपडेट मिलती है मैं आपके लिए एक बहुत शानदार इन्फॉर्मेशन लेके आने वाला हूँ टीए में, ठीक है। अगर ऐसा हुआ तो आप सभी के लिए बहुत अच्छी वो खबर रहने वाली है दोस्तों। तो फाइनली जो बच्चे बोल रहे थे कि सर क्या वाकई में टाइम में कुछ रिलैक्सेशन दिया जाएगा, तो बिल्कुल भाई ये सही है, टाइम में आपको छूट देखने को मिलेगी इस बार, ठीक है, क्योंकि टीए जो हैं बदलाव के साथ आई हैं दोस्तों। और इस बार जो बच्चे हैं वो डिस्ट्रीब्यूट भी हो जाएंगे, क्योंकि एक ही स्टेट की जो भर्तियां हैं वो कभी किसी जोन में तीन जगह, किसी जोन में चार जगह चलेगी, किसी जोन में पांच जगह हो रही है, मतलब बच्चा जो है वो डिवाइड हो जाएगा मेरे भाई। इसलिए ना टाइम अच्छा मिलने का आपका पूरा चांस है दोस्तों। और ये हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक जानकारी थी, मुझे लगा आप सभी का जो लगातार कमेंट्स आ रहे थे, तो I hope आपके जो डाउट्स थे वो क्लियर हुआ होगा दोस्तों, ठीक है। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। आपकी तैयारी कैसी चल रही है ज़रूर बताइएगा, और आप किस जोन से बिलोंग करते हैं आप वो भी मेंशन करिएगा, ठीक है। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।